कई बार फिल्में करते करते कलाकारों की अपनी जिंदगी भी फिल्मी हो जाती है। सुनने में आया है कि Cricketer Yuvraj Singh और Kim Sharma के बीच युवराज की मां दीवार बनकर खड़ी हो गई है, क्योंकि उन्हें अपने बेटे के लिए Kim Sharma जैसी filmi bahu नहीं बल्कि एक पंजाबी और सीधी सादी घरेलू बहू चाहिए। खबर ये भी आई है कि इस वजह से युवराज और Kim Sharma का ब्रेकअप हो गया है। और अगर ये खबर सही है तो युवराज और Kim Sharma न्यू ईयर्स के मौके पर गोवा में क्या खिचड़ी पका रहे थे। युवराज, ये माता जी की पीठ पीछे क्या चल रहा है? खैर, आपकी बात आप ही जाने। यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। सुनने में आया है कि Govinda निर्माता केसी बोकाडिया की फिल्म जो होगा देखा जाएगा के साथ बॉलीवुड में अपनी वापसी कर रहे हैं। जब Govinda का फिल्मों में बुरा दौर चल रहा था तब उन्होंने राजनीति की तरफ अपना रुख मोड़ लिया था, लेकिन लगता है अब राजनीति में भी उन्हें कुछ अच्छे आसार दिखाई नहीं दे रहे हैं, इसलिए अब वो फिल्मों में फिर से अपनी किस्मत आजमाना चाहते हैं। अब क्या फिर से Govinda हीरो नंबर वन बन पाएंगे, ये तो वक्त ही बताएगा। एनीवे, आइए ऑन लोकेशन सेगमेंट में चलते हैं फिल्म फरेब के सेट्स पर। सुनने में आया है कि Kareena Kapoor आजकल Rani Mukherjee के नक्शे कदम पर चल रही हैं। जब से रानी ने एक टीवी शो पे कहा है कि प्रीति बहुत ज्यादा बोलती हैं, तब से करीना भी इंटरव्यूज में बोलती फिर रही हैं कि प्रीति को कुछ ज्यादा ही बोलने की आदत है। लगता है करीना ये भूल गई हैं कि उनकी अपनी जुबान भी कैंची से कम नहीं चलती। आप चाहें तो सबूत के लिए अमीषा पटेल या बिपाशा बासु से पूछ सकते हैं। एनीवे, आइए अब चल के देखते हैं हमारा आज का करंट इवेंट सेक्शन और देखते हैं फिल्म जुर्म का म्यूजिक रिलीज।